Hello friends, तो क्या हाल है दोस्तों। दोस्तों जैसा हम लोग जानते हैं यहाँ पे एम आई की तरफ से एक नई टीवी लॉन्च हो चुकी है। दोस्तों ये QLED TV है। दोस्तों यहाँ पे एम आई की तरफ से भी हमें यहाँ पे एक QLED TV देखने को मिल रही है। दोस्तों काफ़ी अच्छी बात है। तो दोस्तों ये पचपन इंच की टीवी है और दोस्तों इसमें हमें बहुत ही अच्छे अच्छे यहाँ पे फीचर्स देखने को मिल जाते हैं। और दोस्तों आज हम इस वीडियो में इसका एक डिटेल रिव्यू करने वाले हैं। अगर दोस्तों आपके मन में कोई ऐसी सवाल है कि ये टीवी आपको लेनी चाहिए कि नहीं लेनी चाहिए, तो दोस्तों आप एकदम सही वीडियो में आए। इस वीडियो को देखने के बाद आपका ज़्यादा डाउट क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों मैं हूँ समीर, आप देखें Technology Secrets, बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों ये ये टीवी आपको फ्लिपकार्ट पे देखने को मिल जाएगी। इसकी जो फर्स्ट सेल है ये आपको इक्कीस दिसंबर बारह बजे आपको देखने को मिल जाएगी। वही जगह यहाँ पे इसमें सिंगल वेरिएंट आपको मिलेगा दो जी बी रैम और बत्तीस जी बी इंटरनल मेमोरी वाला, जिसके जो प्राइस रेट जो रखे गए हैं वो कुछ पचपन हज़ार के आसपास रखे गए हैं। अब दोस्तों यहाँ पे आपको सिंगल कलर देखने को मिल जाएगा जो कि ब्लैक कलर होगा, जो कि हमें अक्सर हर टीवी में देखने को मिलता है। और वही जगह यहाँ पे फिजिकल ओवरव्यू में यहाँ पे अगर इसके अगर कुछ डिज़ाइन के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको स्ट्रिकिन डिज़ाइन आपको मिल जाती है, जिसमें आपको यहाँ पे ग्लॉसी मेटेलिक फ्रेम आपको मिल जाएगा। यानी कि जो फ्रेम जो बना हुआ है ये कुछ मेटेलिक का बना हुआ है, ये आपका अल्यूमिनियम अलॉय का बना हुआ है। और यहाँ पे जो एजेस हैं यहाँ पे आपको डायमंड कट आपको मिल जाता है। साथ ही साथ अगर इसके बेजल्स की बात करें तो यहाँ पे आपको मेटेलिक बेजल्स मिल जाते हैं। और वही जगह इसमें पीछे साइड की बात करें तो ये कुछ प्लास्टिक का बना हुआ है, लेकिन यहाँ पे जो इसकी कोटिंग जो की गई है ये यहाँ पे आपको कार्बन फाइबर फिनिश आपको मिल जाती है। तो दोस्तों मतलब कहने का मतलब ये कि ओवरऑल जो आपकी जो डिज़ाइन जो मिलने वाली है, जो आपका एक्सपीरियंस जो रहने वाला है वो दोस्तों काफ़ी अच्छा रहने वाला है इस टीवी से। और वही जगह यहाँ पे आपको बहुत सारी पोर्ट्स आपको देखने को मिल जाती हैं, जैसे कि लैंड पोर्ट हो गया, आपको तीन एच डी एम आई की पोर्ट मिल जाती है, दो यू एस बी की पोर्ट मिल जाती है। साथ ही साथ आपको यहाँ पे three point five M M audio jack भी मिल जाएगी। और दोस्तों आपको कई सारी पोर्ट्स मिल जाती हैं जितना एक स्मार्ट टीवी में ज़रूरी होती है। अब दोस्तों यहाँ पे फिजिकल डायमेंशन की बात करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे सबसे पहले थिकनेस यानी इसकी मोटाई की, तो दोस्तों यहाँ पे अगर विदाउट स्टैंड अगर इसकी थिकनेस नापे तो यहाँ पे seventy one point three M M आएगी और विद स्टैंड यहाँ पे two sixty two M M आएगी। वही जगह वेट की बात करें तो without stand thirteen point nine four K G आएगा और with stand fourteen point two K G आपको इसमें आपको इसमें वेट मिल जाएगा। वही जगह इन the box content की बात करें तो आपको डेस्कटॉप स्टैंड मिल जाता है जो कि आप टेबल माउंट के लिए आपका काम आएगा। और और दोस्तों यहाँ पे जो स्टैंड जो इसमें मिलता है मतलब टेबल माउंट के लिए वो आपको मेटेलिक मिलेगा। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी बात है, यहाँ पे कोई भी चीप क्वालिटी का यहाँ पे मटेरियल आपको इसमें यूज़ किया हुआ नहीं मिलेगा। वही जगह आपको इसमें माउंट वॉल माउंट का आपको इसमें सेटअप नहीं मिलेगा इन the box. Remote आपको मिल जाता है, लेकिन आपको जो रिमोट के साथ जो बैटरीज जो होती हैं वो आपको इसमें नहीं मिलेगी, वो आपको अलग से खरीदनी पड़ेंगी। आपको स्क्रूज मिल जाते हैं। वही जगह आपको यहाँ पे कोई भी केबल्स आपको और मतलब जितनी भी केबल्स होती हैं वो सब आपको देखने को नहीं मिलेंगी। और दोस्तों यहाँ पे डिस्प्ले की बात करें तो इसका साइज़ जो है पचपन इंच है जैसा हम लोग जानते हैं, लेकिन इसका टाइप जो है ultra H D four K. और दोस्तों ये कोई एल ई डी टीवी नहीं है, ये QLED TV है। दोस्तों हम लोग जानते हैं कि QLED TV L E D T V से दोस्तों काफ़ी बेहतर होती हैं। वजह के रेसोल्यू रेजोल्यूशन जो है इसके काफ़ी ज़्यादा है, three eight four zero into two one six zero pixels मिल जाते हैं। स्क्रीन रिफ्रेश रेट आपको सिक्सटी हर्ट्ज़ का मिल जाता है, ब्राइटनेस आपको थ्री फिफ्टीन इसकी मिल जाती है, aspect ratio sixteen is to nine का, और व्यूइंग एंगल इसका यहाँ पे वन सेवेंटी एट डिग्री, यानी कि आप यहाँ पे लेट के बैठ के आपको जैसे मन चाहे वैसे आप टीवी को वॉच कर सकते हैं। कॉन्ट्रास्ट रेशियो काफ़ी अच्छा दे रखा हुआ है, forty five hundred to one static है। और दोस्तों स्क्रीन टू बॉडी रेशियो दोस्तों इसमें बहुत अच्छा दे रखा हुआ है, नाइन्टी सिक्स परसेंट। तो दोस्तों जो स्क्रीन पे जो बेजल्स होंगे वो दोस्तों बहुत कम आएंगे। और दोस्तों वही जगह यहाँ पे अगर कुछ और डिस्प्ले फीचर्स के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पे एच डी आर टेन का सपोर्ट मिल जाता है। तो दोस्तों इस वाली टेक्नोलॉजी की मदद से ये जो विजुअल्स जो होते हैं ये उसको ऑप्टिमाइज़ करता है फ्रेम बाय फ्रेम, ताकि जो कलर सेचुरेशन होता है और जो डिटेल्स जो होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा बूस्ट हो जाती है। तो इसीलिए मतलब आ, मतलब अल्टीमेटली हमें जो आ, जो कलर्स जो होते हैं वो हमें और भी ज़्यादा ब्राइट दिखते हैं, और साथ ही साथ जो ब्लैक कलर्स जो होते हैं वो हमें और भी ज़्यादा ब्लैक मतलब दिखते हैं। तो जिससे आ, तो आप मतलब जैसे कि कोई भी, भी हॉरर मूवी देखते हैं तो यहाँ पे आपका जो एक्सपीरियंस जो रहने वाला है वो काफ़ी अच्छा रहने वाला है। वही जगह यहाँ पे आपको डॉल्बी विजन का भी सपोर्ट मिल जाता है, जिसके थ्रू आपको यहाँ पे वाइब्रेंट कलर मिलते हैं। वाइब्रेंट कलर मतलब एक तरह के मतलब कुछ चमकीले कलर्स हम कह सकते हैं। वही जगह यहाँ पे आपको डिटेल्स भी बहुत अच्छी मिलती है। और आपको यहाँ पे तीसरी अगर यहाँ पे बात करें तो यहाँ पे blur free visuals with reality flow आपको यहाँ पे मिलता है, जिसकी वजह से आपको यहाँ पे फ्लूइड डिस्प्ले मिलेगा और साथ ही साथ आपको यहाँ पे लो फ्रेम रेट मिलते हैं। तो अल्टीमेटली जो आपका जो एक्सपीरियंस जो रहने वाला है पिक्चर से रिलेटेड वो आपका बहुत ज़्यादा साफ सुथरा रहेगा, मतलब कोई भी आपको ब्लर पिक्चर दिखाई नहीं देगी। साथ ही साथ आपको यहाँ पे प्लो प्योर कलर्स आपको मिल जाते हैं, जिसके जैसा कि दोस्तों हम लोग जानते हैं यहाँ पे ये टीवी में क्यूलेड डिस्प्ले यहाँ पे यूज़ किया गया हुआ है। तो दोस्तों इसकी वजह से हमें जो कलर्स जो है बहुत ही ज़्यादा साफ सुथरे मतलब दिखते हैं। वही जगह यहाँ पे हमें और भी कई सारे हमें यहाँ पे फीचर्स हमको मिल जाते हैं, जैसे कि यहाँ पे डायनेमिक नॉइस रिडक्शन हो गया, कलर टेम्परेचर कंट्रोल हो गया। तो दोस्तों यहाँ पे इसका मतलब कहने का मतलब ये कि ओवरऑल जो आपका जो पिक्चर से रिलेटेड जितना भी एक्सपीरियंस जो मतलब रहने वाला है, चाहे वो डिटेल्स का हो चाहे वो कलर्स का हो, तो दोस्तों वो आपका काफ़ी अच्छा रहने वाला है। और दोस्तों यहाँ पे अगर प्रोसेसर की बात करें तो यहाँ पे आपको MediaTek nine six one one मिल जाता है, जो कि सिक्सटी फोर बिट का प्रोसेसर है। साथ ही साथ आपको सी पी यू में octa core one point five gigahertz और यहाँ पे G P U A R M Mali G fifty two M P two आपको मिल जाता है। तो आप यहाँ पे गेमिंग भी कर सकते हैं, आपको मतलब काफ़ी अच्छी आपको गेमिंग आपको मिल जाएगी। और दोस्तों यहाँ पे अगर एंड्रॉयड वर्जन की बात करें तो यहाँ पे आपको एंड्रॉयड टेन मिल जाता है, जिसमें आपको स्टॉक एक्सपीरियंस मिलेगा। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी बात है, इसमें आपको अपडेट्स भी देखने को मिलेगा। और दोस्तों अगर यहाँ पे कुछ और यहाँ पे सॉफ्टवेयर फीचर्स के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पे बहुत सारी ऐप्स इंस्टॉल मिल जाती हैं, जैसे नेटफ्लिक्स हो गया, यूट्यूब हो गया, अमेजॉन प्राइम हो गया। और दोस्तों यहाँ पे प्ले स्टोर भी आपको मिल जाएगा, जिसके थ्रू आप और भी ऐप्स और गेम्स इंस्टॉल कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आपको गूगल असिस्टेंट का भी ऑप्शन मिल जाता है और यहाँ पे आपको क्रोमाकास्ट का ऑप्शन मिल जाता है। तो दोस्तों इसकी वजह से आप जो स्मार्टफोन का जो कंटेंट है वो आप यहाँ पे टीवी पे स्ट्रीम कर सकते हैं। वही जगह यहाँ पे आपको पैच वॉल का यहाँ पे आपको यहाँ पे ऑप्शन मिल जाता है, जिसके थ्रू आपको और भी मतलब बहुत सारे मोड्स आपको मिल जाएंगे। जैसे कि यहाँ पे आपको यूनिवर्सल सर्च का मिल जाएगा, किड्स मोड्स मिल जाता है, लाइव टीवी, यूज़र सेंटर, और यहाँ पे कई सारे आपको यहाँ पे मोड्स आपको मिल जाएंगे जिसके थ्रू आपको जो एक्सपीरियंस जो रहने वाला है वो काफ़ी अच्छा रहने वाला है। वही जगह यहाँ पे अगर इसमें साउंड सिस्टम की बात करें तो यहाँ पे आपको नंबर ऑफ स्पीकर सिक्स दे रखे हुए हैं, काफ़ी अच्छी बात है। स्पीकर टाइप में हमको बॉक्स दे रखा हुआ है। स्पीकर आउटपुट की बात करें तो यहाँ पे थर्टी what मिल जाता है। अगर यहाँ पे कुछ साउंड टेक्नोलॉजी की बात करें तो यहाँ तो यहाँ पे आपको डॉल्बी ऑडियो और यहाँ पे D T S H D यहाँ पे आपको दोनों दे रखे हुए हैं, तो जिसके थ्रू आपको जो एक्सपीरियंस रहने वाला है वो और भी अच्छा हो जाएगा यहाँ पे साउंड का। वही जगह यहाँ पे आपको कुछ और फीचर्स के बारे में बात करें तो आपको यहाँ पे Bluetooth version five point zero मिल जाता है, डुअल बैंड वाईफाई मिल जाता है, काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है, एन एफ सी नहीं मिलेगी। और दोस्तों ये कोई टच टीवी नहीं है, हालांकि ये एक स्मार्ट टीवी है। और दोस्तों यहाँ पे अगर रिमोट की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको ये एक स्मार्ट रिमोट मिल जाता है, लेकिन ये कोई टच रिमोट नहीं है। वजह कि यहाँ पे आपको इसमें हॉट कीज़ भी मिल जाते हैं, जैसे कि नेटफ्लिक्स और अमेजॉन प्राइम की आपको यहाँ पे उसको मतलब डायरेक्ट आप उसको एक्सेस कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको यहाँ पे गूगल असिस्टेंट की भी आपको मिल जाती है रिमोट पे, पिच वॉल बटन भी आपको मिल जाता है, जिसके थ्रू आपका जो एक्सपीरियंस रहने वाला है और भी अच्छा रहने वाला है। और जो यहाँ पे जो इसकी जो रेंज जो दे रखी हुई है ये इस रिमोट की, वो यहाँ पे आपको दस मीटर की आपको मिल जाती है। तो दोस्तों ये हो गया इसका डिटेल रिव्यू। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आप मुझे सपोर्ट करना चाहते हैं। और दोस्तों ये वीडियो अपने दोस्तों से शेयर करना बिल्कुल ना भूलिएगा। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में।